इससे पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको आइदर और के प्रयोग के बारे में बताया था, या तो ये या तो वो। यहां पर हम पढ़ने वाले हैं neither nor के बारे में, जिसका मतलब है न ये न वो। तो जब भी किसी वाक्य में न ये न वो का सेंस आए तो आप neither nor का प्रयोग करेंगे। कैसे करेंगे ये बात इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप समझेंगे। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि neither को neither भी कहा जाता है। इसका जो उच्चारण है neither भी होता है। आप दोनों तरीके से इसे प्रोनाउंस कर सकते हैं, neither neither. लेकिन बेहतर विकल्प है neither, क्योंकि neither ब्रिटिश इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन है, न्यूट्रल इंग्लिश, और neither एक अमेरिकन इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन है, यूएस प्रोनाउंसिएशन। तो neither के बजाय neither का प्रयोग करना बेहतर विकल्प है। आइए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से आप समझें इस टॉपिक को। न तुम जाओ न मुझे जाने दो, तुम मत जाओ मुझे भी मत जाने दो। तो इस सेंटेंस को किस तरह से आप बना सकते हैं। neither you go, न तुम जाओ, nor let me गो, न मुझे जाने दो, जाने दो। इस तरह के वाक्य लेट फॉर्मेशन में आते हैं, एल ई टी लेट। और इसके बारे में मैंने आपको लेट के वीडियो लेक्चर में डिटेल में समझाया था। न पता हो तो आप एक बार फिर से उस वीडियो लेक्चर को देखिए और इस तरह के वाक्यों को बनाना समझिए। दूसरा सेंटेंस है, न राम जाएगा न मैं जाऊंगा। Neither Ram will go nor I will. I will go भी आप कह सकते हैं, लेकिन बार बार गो कहना जरूरी नहीं है क्योंकि ये अंडरस्टूड है कि जाने की बात हो रही है। Neither Ram will go nor I will. न राम जाएगा न आएगा। यहां पर राम सब्जेक्ट मेरा एक ही है, उसके पास दो विकल्प, दोनों विकल्प वो नहीं के सेंस में। Neither go nor come, Ram will neither go nor come. न राम जाएगा न राम आएगा। इसी तरह से कुछ सेंटेंस और हैं आपके सामने। न मैं दिल्ली जाऊंगा न मुंबई। इस सेंटेंस को दो अलग अलग स्टाइल में देखिए आप किस तरह से बना सकते हैं। I will neither go to Delhi nor Mumbai. या आप कह सकते हैं I will go, मैं जाऊंगा, neither दिल्ली nor मुंबई, न दिल्ली न मुंबई। न तुम गलत हो न वो, न तुम गलत हो न वो। Neither you nor he is wrong, neither you are wrong nor he is. दोनों तरीके से आप दोनों स्टाइल में इसको आप बना सकते हो।